बिसमिल्लाई रुख्मान रुरहीम, dear students, अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनरी और बाइनरी ऑपरेटर्स की. इससे पहले हम operators के बारे में बात कर चुके हैं कि operators से मुराद वो symbols हैं जो के आपके operations पे कुछ ना कुछ operation परफॉर्म कर सकते हैं. मिसाल के तोर पर अरिथमेटिक operators के हमने बात की जिसमें plus का sign है, minus का आपका operator है, और devian का operator है, और multiplication का operator है, और इसके इलावा modulus का operator है. ये सब के सब operators हैं. यूनरी का अगर हम लवजी मतलब देखें, तो जो लवज यूनरी है, वो unit से निकला है. और unit का लवजी मतलब है, इकाई, यानि एक value. और binary की अगर हम बात करें, तो हम जाते हैं कि binary का लवजी मतलब है two, यानि दो values. तो यूनरी operators ऐसे operators होते हैं, जो के एक single value के साथ मिलकर काम कर सकते हैं. जबके binary operators ऐसे operators होते हैं, जिनके लिए at least दो operands की जरूरत होती हैं. मिसाल के तौर पे, अगर हम plus operator की बात करें, आपके पास जब तक दो values नहीं है, आप plus operator को use नहीं कर सकते. मिसाल के तौर पे, आप A plus B को use करते हैं, तो यहाँ पर दो operands हैं, A और B. इसका मतलब है, कि plus operator एक ऐसा operator है, जिसके लिए at least दो operands चाहिएं. बिल्कुल इसी तरह से अगर आपने दो values को multiply करना है, आप कहते हैं A multiplied by B. अब यहाँ पर भी हमारे पास दो operands हैं, A और B. It means कि जो आपका यह operator है, multiplication का operator, यह भी एक binary operator है. लेकिन हमारे पास कुछ ऐसे operators भी हैं, जो के unary operators हैं, यानि वो एक single value के साथ काम कर सकते हैं. आईए देखते हैं कि हमारे पास unary operators कौन कौन से हैं. हमारे पास unary operators तीन है, minus, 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 और plus, plus. मैं इन तिनों को explain करता चलूँ. लेट से कि आपके पास कोई variable है, int, A, और आपने उसमें value store की वे, A is equal to 10. अब A की value 10 है. अगर आप simply लिख दें, minus A, तो यह statement valid है. और इससे होगा यह कि आपकी जो value 10 है, यह change होके minus 10 में convert हो जाएगी. It means कि जो minus का operator है, यह बयत वक्त binary operator भी है और unary operator भी है. यानि यह दो values के साथ भी काम कर सकता है और एक single value के साथ भी काम कर सकता है. लेकिन बाकि जितने भी operators है, जैसके addition का operator है, आपका deviant का multiplication और modulus operator, यह इनके लिए at least दो operants का होना ज़रूरी है, तब ही यह काम perform कर सकते हैं. अब हम बात करते हैं minus minus और plus plus की. Actually, minus minus और plus plus increment और decrement operator है. Increment और decrement operator का मतलब यह है, कि जो minus minus operator है, यह आपके लिए decrement का काम करता है. अगर किसी variable के साथ आप minus minus दो symbols minus के use करें, तो उसकी value एक से reduce हो जाती है. निसाल के दोर पर आप कहते हैं int a is equal to 20 और बाद में आप कहते हैं a minus minus या फिर कहते हैं minus minus a. यह दोनों statements valid हैं और यह दोनों statements actually आपके variable की value में से एक value, एक number minus कर देंगे. It means कि अगर आप यह statement लिखते हैं तो आपके variable के जो value stored पहले 20 थी, वो reduce होके 19 रहे गई है. बिलकुल इसी तरह से आपका unary operator plus plus काम करता है और यह increment operator का काम करता है. means कि यह आपके variable की value में a का इजाफा करता है और आप इसे इस तरह से use कर सकते हैं, for example, int b is equal to 30, for example, और बात में आप कहते हैं b plus plus, या कहते हैं plus plus b, दोनों सूर्तों में आपके variable में मौझूद value जो है 30, उसमें a का इजाफा हो जागी, यानि वो 31 बन जाएगी. अब आप यह सोच रहे होंगे कि b plus plus b valid है और plus plus b b valid है, minus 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 a b valid है और a minus minus b valid है, क्या इन दोनों statements में कोई फरक है, जी हां, इन दोनों में से एक post fix और एक prefix है, अपनी next वीडियो में हम इसे details से discuss करेंगे.